वेलकम है आपको। तो यहाँ पर हम लोग जानेंगे अभी आवेश, यानी कि वैद्युत आवेश, जिसे हम लोग कहते हैं electric charge. ठीक है, Class 12th physics का है, अध्याय 1, वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र। इसका एक छोटा सा टॉपिक है कि आवेश किसे कहते हैं। एग्जाम में 1 मार्क का क्वेश्चन में ये वाला क्वेश्चन आता है कि आवेश किसे कहते हैं या फिर आवेश को परिभाषित कीजिए। ठीक है, तो देखिए आवेश क्या है, यानी कि किसी पदार्थ पर ना, किसी पदार्थ पर जब, किसी पदार्थ पर जब इलेक्ट्रॉन, अ, हम लोग देते हैं या फिर इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन देते हैं तो इलेक्-, इलेक्ट्रॉन जब देते हैं या, या फिर इलेक्ट्रॉन निकलता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण करता है या फिर इलेक्ट्रॉन निकलता है, तो ये जो पूरी जो प्रक्रिया है ना, इसी को हम लोग आवेश कहते हैं। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को ही आवेश, ठीक है, कहते हैं। इलेक्ट्रॉन के प्रवाह को आवेश कहते हैं। यदि आवेश यदि नहीं होता तो हम लोग घर में बिजली बल्ब ये सब का यूज नहीं कर सकते। ठीक है, यानी कि उसमें क्या हो रही है कि इलेक्ट्रॉन की प्रवाह हो रही है, इलेक्ट्रॉन की प्रवाह हो रही है, जिसके कारण क्या हो रही है कि आवेश उत्पन्न हो रहा है। ठीक है, जिसके कारण क्या हो रही है कि आवेश उत्पन्न हो रहा है। ठीक, तो एग्जाम में आए तो किस प्रकार से हम लोग लिखेंगे, चलिए इसको हम मैं बता देता हूँ। ठीक है, देखिए मैं इसको लिख करके दिखा दे रहा हूँ कि आपको किस प्रकार से लिखना है। ठीक है, देखिए आवेश पदार्थ का वह गुण है जो विद्युत उत्पादन के लिए उत्तरदायी है, उत्तरदायी है। ठीक है, यानी कि आवेश पदार्थ का वह गुण है जो विद्युत उत्पादन के लिए उत्तरदायी है, इस प्रकार से लिखना है। और जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण अथवा त्याग करता है तो आवेश की उत्पत्ति होती है। ठीक है, जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण अथवा त्याग करता है तो आवेश की उत्पत्ति होती है। ठीक, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर क्या उत्पन्न होता है, जब इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण कर रहा है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर क्या उत्पन्न होती है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण जब करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर ऋण आवेश उत्पन्न होता है। और इलेक्ट्रॉन हम लोग त्यागते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन जब त्यागता है कोई पदार्थ तो धन आवेश उत्पन्न होता है। ठीक है ना, तो आवेश की उत्पत्ति हम लोग समझ गए कि जब एक पदार्थ इलेक्ट्रॉन ग्रहण अथवा त्याग करता है तो आवेश उत्पन्न होता है। या फिर एग्जाम में आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि जब किसी पदार्थ पर आवेश प्रवेश करता है, ठीक है, अच्छा जब किसी पदार्थ पर इलेक्ट्रॉन प्रवेश करता है या फिर इलेक्ट्रॉन त्याग करता है, तो इस पूरी प्रक्रिया को हम लोग क्या कहते हैं, आवेश कहते हैं, ठीक है, आवेश कहते हैं, वस्तु में आवेश। तो देखिए आवेश जो है ना, आवेश दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। आवेश कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अच्छा, मैंने आपको ये चीज तो बता दिया कि इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण करता है तो ऋण आवेश उत्पन्न होता है और इलेक्ट्रॉन जब त्याग करता है तो धन आवेश उत्पन्न होता है, ठीक है। जैसे कि इसका एक एग्जाम्पल भी हम लोग लेंगे अभी, ठीक है। इसका सबसे पहले समझ लेते हैं कि आवेश कितने प्रकार के होते हैं। तो आवेश दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे कि आवेश दो प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। आवेश दो प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? तो एक धन आवेश होता है और एक ऋण आवेश होता है। धन, अ, धन आवेश, ठीक है, और एक होता है ऋण आवेश, ऋण आवेश। तो आवेश दो प्रकार का हुआ, एक धन आवेश और एक ऋण आवेश, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर धन आवेश कब उत्पन्न होगा? जब इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है तो क्या उत्पन्न होता है? जब इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण करता है, ठीक है, तो ऋण आवेश उत्पन्न होता है। जब इलेक्ट्रॉन जब ग्रहण करेंगे, ग्रहण करेगा कोई, ठीक है, कोई पदार्थ है, ये इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन ले रहा है, अपने में इलेक्ट्रॉन समा रहा है, तो इलेक्ट्रॉन जब ले रहा है तो यहाँ पर क्या होगा, इसमें ऋण आवेश उत्पन्न होगा, ठीक है। और जो इलेक्ट्रॉन जो देगा, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन देगा, जो इलेक्ट्रॉन त्यागेगा, यानी कि किसी पदार्थ से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन जब निकलेगा तो वह धन आवेशित हो जाएगा, यानी कि पॉजिटिव चार्ज होगा। इलेक्ट्रॉन जब निकलता है किसी से तो वह पॉजिटिव चार्ज हुआ, और इलेक्ट्रॉन जब लेगा तो नेगेटिव चार्ज हुआ, ठीक है। इलेक्ट्रॉन लेता है, कौन लेता है? नेगेटिव चार्ज, और इलेक्ट्रॉन देता है तो पॉजिटिव चार्ज उत्पन्न होता है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने पर ऋण आवेश तथा इलेक्ट्रॉन त्याग करने पर धन आवेश उत्पन्न होता है, समझ गए। अब देखिए यहाँ पर कि आवेश का अब हम लोग एसआई मात्रक भी जान लेते हैं, ठीक है। तो आवेश का एसआई मात्रक क्या होती है? कूलम होती है। चलो इसको भी हम लोग लिख देते हैं, ठीक। आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम होता है, कूलम होता है, ठीक। एग्जाम में आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम होता है, ठीक है। आवेश का एसआई मात्रक क्या होता है? कूलम होता है। तो एग्जाम में जब आए तो आप लोग इस प्रकार से लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर मैंने एक शॉर्ट तरीका मैंने बताया कि वन मार्क के यदि आए तो सिंपली आपको क्या लिखना है कि जब किसी पदार्थ पर इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने, ग्रहण करता है या फिर इलेक्ट्रॉन निकलता है तो इस पूरी प्रक्रिया को क्या कहते हैं? आवेश कहते हैं। उसके बाद लिख देना आवेश का ऐसा ही मात्रा कूलम होता है। आवेश दो प्रकार के होते हैं, धनावेश तथा ऋण आवेश। आपको ये तो नंबर मिल जाएगा, दो नंबर का या फिर तीन नंबर का भी एग्जाम में आ सकता है, तो आपको बड़ा करके लिखना है। एक नंबर का आएगा तो आपको छोटा वाला लिखना है, ठीक है। तो इस प्रकार से इस वीडियो पर आवेश के बारे में मैंने बता दिया आपको। तो मुझे उम्मीद है आवेश आवेश के बारे में आप लोग अच्छी तरह से जान गए। आप कोई पूछेंगे तो बता सकते हैं, है ना। इलेक्ट्रॉन ग्रहण अथवा त्याग करने की प्रक्रिया क्या कहते हैं? आवेश कहते हैं, ठीक है। तो बस इस वीडियो पर इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।